Hello student, welcome back to our channel Pharmacy India. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फार्माकोग्नोसी के चैप्टर थ्री के बारे में। इससे पहले चैप्टर टू में हमने देखा था क्लासिफिकेशन ऑफ CRUDE DRUGS, और आज इस चैप्टर थ्री के पार्ट वन में हम देखेंगे QUALITY CONTROL of CRUDE DRUGS, there different methods of adulteration of crude drugs. Evaluation of crude drugs को हम अपने पार्ट सेकंड में देखेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है अडल्ट्रेशन। अडल्ट्रेशन से आप क्या समझते हैं? अडल्ट्रेशन का मतलब होता है मिलावट। देखते आ रहे होगे मिलावट, दूध में पानी का मिलावट, चने में छोटे-छोटे पत्थर का मिलावट, है ना, या फिर छोटे-छोटे लोहे का भी मिलावट करते हैं उसका वजन बढ़ाने के लिए। तो ये मिलावट बहुत कॉमन है और इसी मिलावट को CRUDE DRUGS में कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है, इसका पर्पस क्या है, ये जानने के लिए आज ये वीडियो में हम सारा डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। Adulteration is the practice of substituting original drug partially or wholly with other sim-, uh, similar looking substance, but it is either free or inferior in chemical and therapeutic properties. Adulteration जो होता है वो एक तरह का प्रोसेस है, ओके, जिसमें ऐसी चीज़ों को प्रैक्टिस किया जाता है कि आप उसमें प्रै-, कैसे करोगे अडल्ट्रेशन, कैसे करोगे कि लोगों को पता भी ना चले और अडल्ट्रेशन भी हो जाए, हमको प्रॉफिट भी हो जाए। So it is a practice of substituting, किसी भी चीज़ को ऐड करना या किसी को रिप्लेस करके उसे हटा कर किसी दूसरी चीज़ को वहां पर रखना सब्स्टिट्यूट कहलाता है। सो सब्स्टिट्यूट किया जा रहा है ओरिजिनल ड्रग में, कोई ओरिजिनल ड्रग है उसमें किसी भी सिमिलर लुकिंग सब्सटेंस को लिया जाता है और उसको ओरिजिनल ड्रग में क्या किया जाता है, सब्स्टिट्यूट या फिर रिप्लेस किया जाता है, ऐड किया जाता है थोड़ा सा या फिर पूरी तरीके से हटाकर उसी को ही डाल दिया जाता है और ओरिजिनल उसमें कुछ बचता ही नहीं है। ओके, तो वो जो सब्स्टिट्यूट जो होंगे, जिसको आप सिमिलर लुकिंग सब्सटेंस भी कहते हैं, वो क्या होगी, उसकी क्वालिटी, उसका जो लेवल होगा, ग्रेड जो होगा, वो क्या होगा, या तो उसमें सेम उसी के तरह केमिकल्स प्रेजेंट होंगे उस CRUDE DRUG के, या फिर नहीं होंगे, और होंगे भी तो किसमें होंगे, कम क्वालिटी में होंगे, विच इज आइदर फ्री और इंफीरियर। इंफीरियर का मतलब होता है जिसकी क्वालिटी कम हो, लोअर क्वालिटी का हो, लोअर ग्रेड का हो या सब स्टैंडर्ड हो, उसे आप इंफीरियर कहेंगे। In chemical and therapeutic properties, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी जो होगी उसमें या तो कम होगी, या तो केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स उसमें कम होंगे, या फिर उसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी क्या होगी वो भी कम होगी। और उसमें अगर किसी सब्सटेंस के अंदर वो केमिकल प्रेजेंट नहीं है तो क्या उसके अंदर थेरेप्यूटिक प्रॉपर्टीज वो देगा, नहीं देगा। तो यही होता है आपका अडल्ट्रेशन। सिंपल टर्मिनोलॉजी में बात किया जाए तो therefore adulteration can be defined as anything causing debasement of a drug. Debasement का मतलब होता है किसी भी सब्सटेंस की क्वालिटी को रिड्यूस कर देना, डिबेसमेंट कहलाता है। ओके, तो किसी भी सब्सटेंस की क्वालिटी को हम कम कर देंगे तो उसका डिबेसमेंट हो जाएगा और वही डिबेसमेंट होने के प्रोसेस को हम कहते हैं अडल्ट्रेशन। क्लियर? जैसे कि एकदम सिंपल एग्जांपल मैंने दिया था कि चने में जो छोटे काले चने होते हैं उसमें छोटे-छोटे रेड कलर के पत्थर मिलाए जाते हैं। ओके, देखना कहीं से शॉप से ला के देखोगे तो उसमें छोटे पत्थर या मैग्नेट्स होते हैं छोटे-छोटे, वो क्या करते हैं चने को क्या करते थोड़े और वजनदार बनाते हैं, जिससे क्या होता है शॉपकीपर्स को थोड़े कम मात्रा में क्या होता है चने देने होते हैं, ऐसे उनको प्रॉफिट ही होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे अपने स्लाइड में, टाइप्स ऑफ अडल्ट्रेशन। अब देखिए अडल्ट्रेशन के कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे पहला है डेलिबरेट, जिसको आप इंटेंशनल कहोगे, किसी इंटेंशन से किसी पर्पस से अडल्ट्रेशन किया गया हो। सेकंड is इनडेलिबरेटेड, एक्सीडेंटल, जिसमें एक्सीडेंटल अडल्ट्रेशन हो गया हो, जैसे कोई नहीं चाहता था करना लेकिन फिर भी करना पड़ा या फिर कर दिया गया, उसे आप कहोगे एक्सीडेंटल। ओके, तो अब इसके रीजंस क्या-क्या हो सकते हैं अडल्ट्रेशन के, ये तो हमने टाइप्स देख लिए, इंटेंशनल और अनइंटेंशनल या फिर डेलिबरेट इनडेलिबरेट बोल सकते हो आप उसको। इसके रीजंस होते हैं, जैसे पहला रीजन है आपका इन्हेंसमेंट ऑफ प्रॉफिट। ये मेनली कमर्शियल होता है कि आपको किसी भी सब्सटेंस से, किसी भी, uh, किसी भी आपको प्रोडक्ट से प्रॉफिट चाहिए तो इंटेंशनली वो मिलाएगा। मिल्क है, मिल्क को एकदम बहुत ज़्यादा थिक जो होता है उसमें थोड़ी सी पानी मिला दी जाती है, तो वो क्या हो गई, उसकी क्वालिटी थोड़ी सी रिड्यूस हो जाती है, लेकिन प्रॉफिट किसको हो रहा है, दूध वाले भैया को हो रहा है, ठीक है ना। तो इन्हांसमेंट ऑफ प्रॉफिट, प्रॉफिट के लिए क्या किया जाता है, इंटेंशनली अडल्ट्रेशन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका confusion in vernacular names between indigenous system of the medicine. इसमें क्या रहा है कि जो आपके इंडिजिनस सिस्टम्स होते हैं, लाइक आयुर्वेदा हो गया, सिद्धा हो गया, यूनानी हो गया, ये हम और भी डिटेल में हम इसको डिस्कस करेंगे आगे के चैप्टर्स में, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो, ये जो इंडिजिनस सिस्टम जो होते हैं उसमें सारे आपके CRUDE DRUGS, हर्बल प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करना है, उसकी क्या थेरेपेटिक प्रॉपर्टीज होती है, वो सारी चीज़ें दी गई है। तो उस इंडिजिनस सिस्टम में जो भी नाम दिया गया है वो नाम किसी भी प्लांट का या किसी भी क्रूड ड्रग का लोकल जो भी नाम होते हैं वहां से मैच नहीं करता, ठीक है। जैसे मेरे घर साइड पे टिंडे बोले जाते हैं सब्जी को, हो सकता है लोकली जहाँ टिंडे उगाए जाते हैं वहाँ उसका कुछ और नाम हो, हो सकता है। तो यही कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि वो चीज़ है या नहीं है। यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होने की वजह से अडल्ट्रेशन हो सकता है, जिसे आप एक्सीडेंटल अडल्ट्रेशन कहोगे। जैसे एग्जाम्पल है, सो है फ्यूमेरिया परवीफ्लोरा। इसे आयुर्वेदा में पर पत्ता के नाम से जाना जाता है एंड ये जो है वो अडल्ट्रेटेड हो जाता है मोल्यूगो पेंटाफाइला से, जिसे पर पदागम कहा जाता है इन यूनानी सिस्टम। सो थोड़ा सा पर पत्ता पर पदागम थोड़े से सिमिलर टाइप के नेम लग रहे हैं हिंदी में। लोकल लोगों से आप पूछोगे तो हाँ उसी को ही तो कहते हैं, ऐसा बोल दिया जाएगा। सो, यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो गया। तो हो सकता है कि फ्यूमेरिया परवीफ्लोरा के जगह में मोलुगो पेंटाफाइला के प्लांट्स ले लिए गए हों। तो क्या यहाँ पे क्या हो गया आपका अडल्ट्रेशन हो गया due to confusion. Okay, next is lack of knowledge about the authentic plants. Authentic plants के बारे में अगर नॉलेज नहीं है सामने वाले को तो वो कैसे कलेक्ट करेगा प्लांट्स को, तो इससे भी अडल्ट्रेशन हो सकता है। तो चलिए देखते हैं इसका एग्जाम्पल। सो है मेसुआ फेरिया, जिसे नागा केसर के नाम से जाना जाता है, वो अडल्ट्रेट किया जाता है कोलोफाइलम इनोक्यूल इनोफाइलम सॉरी इनोफाइलम कैलोफाइलम इनोफाइलम से क्या किया जाता है, मेसोफेरिया को एडल्ट्रेटेड किया जाता है। जो मेसोफेरिया है जिसको नागा केसर कहते हैं, ये आपका वेस्टर्न घाट्स और हिमालयाज में मिलते मिलते हैं। तो जो सप्लायर होते हैं उनको इसके बारे में या तो नॉलेज नहीं होता है या तो कुछ रिस्ट्रिक्शंस की वजह से वो वहाँ से कलेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे नॉलेज नहीं होने के वजह से वो लोग कैलोफाइलम इनोफाइलम जो अवेलेबल है, जो कि प्लेन एरिया में मैदानी इलाकों में मिलते हैं, उनको वहाँ से कलेक्ट करते हैं और एज अ नागा केसर उसे सोल्ड किया जाता है मार्केट में। तो यहाँ पे लैक ऑफ नॉलेज की वजह से बहुत बड़ा अडल्ट्रेशन हो गया। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट है हमारा सिमिलैरिटीज इन मॉर्फोलॉजी एंड और अरोमा। नाम से ही लग रहा है कि मॉर्फोलॉजी मतलब उसके साइज में, ड्रग के शेप में, उसके कलर में, जो भी आप उसकी मॉर्फोलॉजी देख रहे हैं उसमें अगर कुछ सिमिलैरिटीज है ऑथेंटिक ड्रग का और सब स्टैंडर्ड ड्रग का, तो इससे भी अडल्ट्रेशन हो सकता है, या फिर उसके अरोमा से भी, अरोमा मतलब उसके फ्रेगरेंस से, तो इन दोनों बेसिस पे भी अडल्ट्रेशन किया जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल है Mucuna pruriens adulterated with M utilis and M deregiana. So ये जो है इसका मोस्ट कॉमन अडल्ट्रेंस है मुकुना प्रूरियंस का। मुकुना प्रूरियंस जो होते हैं वो साइज में वन सेंटीमीटर तक के होते हैं, और एम यूटिलिस और एम डेरिजियाना जो होता है वो थोड़ा सा बिगर साइज का होता है, हल्का सा स्लाइटली, वो पता नहीं चलता है, बट सिमिलर उसकी मॉर्फोलॉजी क्या होती है, मुकुना प्रूरियंस की तरह ही होती है। और मुकुना प्रूरियंस जो है वो डार्क ब्राउन कलर के हो सकते हैं और एम यूटिलिस जो होता है वो वाइट बफ कलर के हो सकते हैं। तो थोड़ी सी मॉर्फोलॉजी सेम होने के वजह से या उसके अरोमा सेम होने के वजह से भी अडल्ट्रेशंस होते हैं। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पर, non availability of authentic plants, या आप उसको बोल सकते हो लैक ऑफ ऑथेंटिक प्लांट्स, जिसकी अवेलेबिलिटी इजली नहीं मिलती हो कहीं पे भी, कम हो उसकी क्वांटिटी, ये रेयर प्लांट्स है। ओके, जैसे एग्जाम्पल है Hypericum perforatum adulterate with Hypericum patulum. Hypericum perforatum जो है वो कल्टीवेट और उसे सोल्ड किया जाता है यूरोपियन मार्केट में, बट इसकी इंडिया में जो अवेलेबिलिटी समझ कर चलिए बहुत लिमिटेड है, नहीं है, बहुत रेयर है। सो, जो इंडो नेपाल जो एरिया होता है उससे वहाँ से क्या किए जाते हैं, वहाँ हाइपेरिकम पैटुलम नाम के स्पेसीज जो हैं वो मिलते हैं। तो यहाँ से कलेक्ट कर लिया जाता है ड्रग को और उसके बाद उसे हाइपेरिकम परफोरेटरम के नाम से क्या किया जाता है, सोल्ड किया जाता है। यहाँ पे एकदम कॉमन टाइप का एकदम क्या हो गया, ये एग्जाम्पल हो गया नॉन अवेलेबिलिटी का। तो ये भी क्या हो गया आपका एक्सीडेंटल इनडेलिबरेटेड के अंदर आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सिमिलैरिटीज इन कलर। तो हो सकता है जो क्रूड ड्रग्स होंगे, आपका ऑथेंटिक ड्रग होंगे और सब स्टैंडर्ड जो इंफीरियर ड्रग होगा उसमें कुछ सिमिलैरिटीज होंगे उसके कलर्स में, तो यहाँ पे भी उसका अडल्ट्रेशन किया जा सकता है। लाइक एग्जाम्पल वेंटिलागो मद्रास पटना, जिसे आप जनरल नाम में रतन जोत भी बोलते हो, बहुत कॉमन क्रूड ड्रग है जिसको एज अ डीजल प्रिपरेशन के लिए भी यूज़ किया जा रहा था साइंटिफिकली। तो ये भी वेस्टर्न घाट साइड पे मिलते हैं और इसे अडल्ट्रेट किया जाता है अरेनबिया यूक्रोमा से। सो, जो रतन जोत के जो रूट्स होते हैं, अल्कनेट रूट भी बोला जाता है उनको, और ये जो रतन जोत के रूट्स हैं वो as a red dye use किया जाता है।
सेम अर्नेबिया यूक्रोमा, नाम में यूक्रोमा है तो वो, वो भी उसके भी जो रूट्स होते हैं उसे भी as a red dye use किया जाता है। सो, इसलिए इन दोनों की सिमिलैरिटी की वजह से भी अर्नेबिया यूक्रोमा को रतन जोत से रिप्लेस किया जाता है या फिर एडल्ट्रेट किया जाता है या फिर उसमें सब्स्टिट्यूशन किया जाता है। अब next point is careless collection. Okay, लापरवाही से किसी चीज को कलेक्ट कर लिया गया, क्रूड ड्रग को कलेक्ट कर लिया गया। इसके एग्जाम्पल्स हैं Parmelia perlata admix with Parmelia perforata. So यहाँ पे जो सप्लायर्स हैं, जो हर्बल सप्लायर्स होते हैं या फिर कलेक्टर्स होते हैं, हर्बल कलेक्टर्स जो कलेक्शन का काम करते हैं, उनकी लापरवाही की वजह से जो सिमिलर टाइप के जो ड्रग्स होते हैं उन्हें क्या कर लिया जाता है, एक साथ कलेक्ट कर लिया जाता है। तो यहाँ पे भी आपका एक एडल्ट्रेशन का एग्जाम्पल देखने को मिलता है। तो चलिए चलते हैं अब अपने नेक्स्ट स्लाइड पर। नेक्स्ट है हमारा adulteration involves different conditions such as deterioration, admixture, sophistication, substitution, inferiority and spoilage. ये सारे जितने टर्म्स हैं ये अलग-अलग कंडीशंस होते हैं और अडल्ट्रेशन के अंदर ये सारे डिफरेंट कंडीशंस क्या होते हैं, अप्लाई होते हैं। वो हम एक-एक करके उसके बारे में पढ़ते जाएँगे। जैसे पहला है हमारा डेटोरिएशन। इसमें क्या हो रहा है, is the impairment of quality of drug. किसी भी ड्रग की क्वालिटी में अगर थोड़ा सा भी गिरावट आता है या थोड़ी सी खराबी आ जाती है तो वो क्या होगा, डेटोरिएशन होगा। Okay, next is admixture. Admixture नाम से लग रहा है मिक्सचर हो रहा है किसी चीज का, तो is the addition of one article to the another due to ignorance और केयरलेसनेस और बाय एक्सीडेंट। समथिंग कुछ चीज है आपका, ओके, उसमें किसी और चीज को मिला दिया जाए। Something is mixed with something else. One article is mixed with another due to what, due to the ignorance, या तो फिर केयरलेसनेस हो सकता है, या फिर एक्सीडेंटल हो सकता है कि किसी में डाल रहा था किसी ने और वो दूसरी चीज में मिल गई, गलती से मैंने किसी दूसरे बॉक्स में डाल दिया, तो वो वहाँ पे एडमिक्सचर का कंडीशन बन जाता है। नेक्स्ट इज सोफिस्टिकेशन। सोफिस्टिकेशन जो होता है वो या तो इंटेंशनल होगा, जिसे आप डेलिबरेट भी बोलेंगे, ओके, ये इस टाइप का अडल्ट्रेशन है, इंटेंशनल किया जाता है सोफिस्टिकेशन, मतलब जानबूझकर किसी चीज को और ज्यादा कॉम्प्लेक्स बना देना सोफिस्टिकेशन कहलाता है। नेक्स्ट इज सब्स्टिट्यूशन। सब्स्टिट्यूशन हमने पहले भी बात की थी कि when some totally different substance is added to place of original crude drug.
किसी भी ओरिजिनल क्रूड ड्रग के जगह में एकदम टोटली चीज दूसरी चीज को हम लाकर ऐड कर दें तो वो क्या हो जाएगा, आपका सब्स्टिट्यूशन कहलाएगा, ठीक है। Next is inferiority, refers to any substandard drug. Substandard मतलब जिसकी क्वालिटी रिक्वायर्ड क्वालिटी से थोड़ी सी कम हो। जैसे मुझे एकदम एकदम बहुत, अ, गुड क्वालिटी का क्या चाहिए, कोई प्रोडक्ट चाहिए लाइक मिल्क, मुझे बहुत अच्छा, अ, थी, एकदम थिक कोई मिल्क प्रोडक्ट चाहिए, बट वहाँ पे थोड़ा सा मुझे कम क्वालिटी मिल रही है, एकदम भी ज़्यादा ख़राब नहीं लेकिन थोड़ी सी कम क्वालिटी मिल रही है, जैसा मुझे रिक्वायर्ड था वैसा नहीं मिल रहा, उसे आप क्या कहोगे, इन्फीरियरिटी या फिर एनी सब स्टैंडर्ड ड्रग कहोगे। नेक्स्ट इज स्पॉइलेज। स्पॉइलेज जो है वो अटैक ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर, अ, स्पॉइलेज जो है वो ड्यू टू टेम्परेचर भी हो सकता है, मॉइस्चर कंटेंट भी हो सकता है, ह्यूमिडिटी की वजह से भी हो सकती है, और, अ, माइक्रोबियल अटैक तो होगा ही होगा, लाइक बैक्टीरिया, फंजाई और यीस्ट, ये सारी चीज़ें इन्वॉल्व अगर होगी किसी भी प्रोडक्ट में, अगर वो लग जाता है तो उस प्रोडक्ट का क्या होगा, स्पॉइलेज हो जाएगा। या कोई भी फूड प्रोडक्ट हो उसमें स्पॉइलेज ज़्यादा देखने को मिलता है। क्रूड ड्रग में भी अगर सेम चीज़ होती है तो वो भी उसका स्पॉइलेज ही कहलाएगा।